उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ एक, परिवार और पड़ोस, भाग चार, आओ बादल, पृष्ठ बाईस। इस पृष्ठ पर एक कविता दी गई है। ये कविता मिलकर पढ़िए। कविता का शीर्षक है, आओ बादल। आ से आओ, बा से बादल, पा से पानी, लाओ बादल। ध से धरती, त से तपती, न से नहर, नदी भी सूखी। प से पेड़, परिंदे गुमसुम, ह से हरियाली है रूठी। उ से उमड़ो, छा से छाओ, ज से जल्दी आओ बादल। झ से झमझम, ब से बरसो, ग से गरजो, गाओ बादल। श्याम सुशील। इसी पृष्ठ पर एक चित्र भी बना है। चित्र के ऊपर वाले भाग में एक बादल का चित्र है और बादलों के बीच में बिजली को कड़कते दिखाया गया है। पृष्ठ के निचले हिस्से में एक नदी का चित्र है। कुछ घर बने हैं। कुछ घरों की छतों को दिखाया गया है। एक घर की छत पर एक बिल्ली दिखाई गई है। दो घरों की छतों पर तीन बच्चे और एक आदमी को दिखाया गया है। साथ ही इस दृश्य में कुछ पेड़ पौधे भी दर्शाए गए हैं। बिजली की तारों पर पाँच पक्षी बैठे दिखाए गए हैं। पृष्ठ तेईस। कविता में नीचे दिए अक्षरों से शुरू होने वाले शब्दों को पहचान कर लिखिए। आ, रिक्त स्थान। प, रिक्त स्थान। न, रिक्त स्थान। पा, रिक्त स्थान। अब आपको दिए गए अक्षरों के सामने उनसे बनने वाले शब्दों को लिखना है। चित्र देखकर खाली स्थान भरिए। एक, सा, रिक्त स्थान, स। इसके आगे एक पक्षी का चित्र है। अब आपको पक्षी को देखकर सही अक्षर रिक्त स्थान में भरना है। दो, वा, न, रिक्त स्थान। यहाँ पर एक जानवर का चित्र है। अब आपको जानवर को देखकर सही अक्षर रिक्त स्थान में भरना है। तीन, अ, रिक्त स्थान, र।
यहाँ पर एक फल का चित्र है। आपको इस चित्र को देखकर उचित अक्षर रिक्त स्थान में भरना है। चार, व रिक्त स्थान। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। चित्र को देखकर आपने सही अक्षर रिक्त स्थान में भरना है। पाँच, रिक्त स्थान म। यहाँ पर एक फल का चित्र है। इसे देखकर आपको उचित अक्षर रिक्त स्थान में भरना है। छह, रिक्त स्थान ल। यहाँ पर एक वस्तु का चित्र है। इसे देखकर आपको उचित अक्षर को रिक्त स्थान में भरना है। शिक्षक निर्देश। सहभागियों के साथ मिलकर कविता में अक्षरों और शब्दों की पहचान कराएँ। अक्षर और शब्दों को लिखने में सहभागियों की मदद करें। कविता को गाकर पढ़ने के लिए प्रेरित करें।